अगर आपके घर में भी बेबी टेलकम पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है तो ये खबर देखना आपके लिए बेहत जरूरी है कहीं ऐसा तो नहीं कि आप भी कैंसर को दावत देने वाला बेबी टेलकम पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि ये आपके बच्चे के भविष्य को बिगाड सकता है और उसे मौत के मूँ में धकेल सकता है मशुहूर अमेरिकी फार्मा कंपनी जॉंसन एंड जॉंसन लंबे समय से आरोब जेल रही है कि इसके बेबी पाउडर से कैंसर होता है इस साल अगस्त में अमेरिका की मिसौरी की एक अदालत ने बेबी पाउडर से कैंसर होने की बात साबित होने के बाद कंपनी पर करीब 32,000 करोड रुपे का भारी भरकम जुर्माना भी लगाया था कंपनी लगातार इन आरोपों को खारीच करती रही लेकिन समाचार एजनसी राइटर्स की एक रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि कंपनी को आज नहीं दशकों पहले से इस बात की जानकारी थी कि इसके पाउडर में एस्बेस्टर्स होता है एस्बेस्टर्स से कैंसर का ख इस्तिमाल किया जाता है तो ये खबर देखना आपके लिए बेहत जरूरी है कहीं ऐसा तो नहीं कि आप भी कैंसर को दावत देने वाला बेबी टेलकम पाउडर का इस्तिमाल कर रहे हैं क्योंकि ये आपके बच्चे के भविश्य को बिगाड सकता है और उसे मौत के मुँ म धकेल सकता है मशुहूर अमेरिकी फार्मा कंपनी जॉंसन एंड जॉंसन लंबे समय से आरोप जेल रही है कि इसके बेबी पाउडर से कैंसर होता है इस साल अगस्त में अमेरिका की मिसौरी की एक अदालत ने बेबी पाउडर से कैंसर होने की बात साबित होने के बाद कंप को आज नहीं दशकों पहले से इस बात की जानकारी थी कि इसके पाउडर में एसबेस्टर्स होता है एसबेस्टर्स से कैंसर का खतरा बन जाता है यह जानते हुए भी कंपनी सालों से यह प्रोडक्ट मार्किट में खुले आम बेच रही है सोशल मेडिया पर खबरों की लगा अपडेट के लिए आप देखते रही है हमारे चैनल को और हमें सब्सक्राइब भी करें